Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to animate the div content on page scroll using JavaScript in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। ऑलराइट गाइस, तो देखिए आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्यों? क्योंकि आज मैं आपको फाइनली बताने वाला हूँ कि जब भी हम पेज को करेंगे स्क्रॉल तो हम डीप या कंटेंट में किस तरीके से एनिमेशन ऐड कर सकते हैं गाइस, वो आज मैं आपको बताने वाला हूँ। एंड सिर्फ एक एनिमेशन नहीं गाइस, आप different types of animation add कर सकते हो जो मैं आपको दिखाई रहा हूँ। अभी जस्ट आपने देखा क्या हुआ। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस फ्लिप हुआ ये। एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे तो लेफ्ट साइड से स्लाइड हुआ, यहाँ पे राइट साइड से हो रहा है एंड ये जूम हो रहा है। तो गाइस इस वीडियो का बेस्ट पार्ट है कि डिफरेंट डिफरेंट एनिमेशन आप किस तरीके से ऐड कर सकते हो वो तो मैं बताऊंगा you know जब जब हम स्क्रॉल करेंगे। लेकिन दी बेस्ट पार्ट है कि गाइस जब हम वापस उस एरिया को you know जब उस एरिया को छोड़ के जब हम ऊपर की ओर जा रहे होते तो वो डीप वापस हाइड हो जाता है guys. This is the best part. समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ गाइस? जब हम नीचे आते हैं तो वो दिखता है एंड जैसे उस एरिया को हम खत्म कर देते हैं गाइस वो वापस देखो गायब हो जाता है। देखो आया गया, ठीक है, वापस इसके साथ भी वही, इसके साथ भी वही एंड then इसके साथ भी वही। एंड बिलीव मी गाइस, हम सिर्फ हार्डली you know चार या पांच लाइन के कोड लिखेंगे एंड हमारा काम हो जाएगा। और वो जो चार और पांच लाइन का जो कोड है वो भी सिर्फ कॉपी एंड then paste है। सो गाइस अब बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले गाइस एक क्विक अपडेट देना चाहूंगा कि मैंने कल के दिन एक वीडियो क्रिएट किया था जो था complete Sass in thirty minutes. Believe me guys, once जब आप H T M L, C S S, JavaScript, Bootstrap complete कर लेते हो, आफ्टर that guys एक ना एक फ्रेमवर्क आपको जरूर आना चाहिए, लाइक रिएक्ट, एंगुलर, व्यू जो भी हो। बट सीएसएस की जब बात आती है गाइस, आफ्टर सीएसएस आपको एक ना एक सीएसएस प्री प्रोसेसर आना ही चाहिए। And mostly guys Less and Stylish इतना पॉपुलर नहीं है जितना सास है। एंड सास बहुत वाइडली यूज होता है एंड हर प्रोफेशनल सास ही यूज करता है। तो गाइस इस वीडियो को आप जरूर चेकआउट कीजिए। हालांकि अभी आपको आइडिया नहीं होगा क्योंकि अभी कोई आपको बता भी नहीं रहा कि सास करो, बट आप जब एक्चुअल कंपनी में वर्क करोगे ना गाइस, वहां पे हर कोई सिर्फ सास पे काम कर रहा होता है, ठीक है। तो इस वीडियो को आप जरूर चेकआउट कीजिए। आफ्टर सीएसएस ये आपका मस्ट होना ही चाहिए। ऑलराइट गाइस, एंड एक और क्विक अपडेट ये भी है कि टू लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट होने वाला है गाइस। मैं चाहूंगा कि इस महीने के एंड तक आप प्लीज इसको टू लाख सब्सक्राइबर कर दीजिए, मुझे बहुत खुशी होगी गाइस, प्लीज। एंड अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, बिकॉज मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस क्रिएट करता रहता हूँ एंड बिलीव मी ये आपके जरूर काम आने वाला है, ठीक है। ऑलराइट गाइस, अब बहुत बातें हो गई है, अब हम चलते हैं हमारे सबलाइम टेक्स्ट एडिटर पे। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो मैं अपने सबलाइम टेक्स्ट एडिटर पे आ चुका हूँ एंड यहाँ पे मैंने ऑलरेडी कुछ कोड लिख रखा है। एंड अगर मैं आपको दिखाऊं तो गाइस वो कुछ इस तरीके से दिखता है। जी हाँ गाइस, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था कि आप किस तरीके से एनिमेशन ऐड कर सकते हो गाइस, वो फिलहाल इस कुछ इस तरीके से दिख रहा है, जो कि एकदम नॉर्मल है, मतलब उसमें कोई एनिमेशन हमने ऐड नहीं किया। बट गाइस अब हम क्या करें कि जब भी हम पेज को स्क्रॉल करें इसमें एनिमेशन ऐड हो जाए, ठीक है। बिलीव मी गाइस बहुत ही सिंपल है, सिर्फ आपको कॉपी पेस्ट करना है, ठीक है। एंड आज हम एक JavaScript का एक प्लगइन यूज करने वाले जिसका नाम है गाइस AOS।
बिलीव में ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल, इफेक्टिव एंड हाईली, मतलब ये भी बहुत यूज़ करते हैं लोग, ठीक है। तो कैसे ऐड करना है देखिए गाइस, अगर आप नीचे आओगे एंड बाय द वे इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दूंगा, तो आपको कोई टेंशन नहीं होने वाला, ठीक है। तो देखिए बेसिक क्या बोलता है कि मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आपको। सिंपली ये वाला जो लिंक है guys, you need to copy this link, basically CDN link है, एंड एकदम टॉप पे you know head tag के अंदर आप इसको ऐड कर दीजिए। सो मैं एकदम टॉप पे चलता हूँ, इसको यहाँ पे इस तरीके से मैंने कर दी ऐड, ठीक है। तो हेड टैग के अंदर आपको ये लिंक ऐड करना है। देखो पहला काम complete, first step complete. Second now हाँ ये जो स्क्रिप्ट टैग है उसको भी हमें ऐड करना होगा। सो इसको मैं करता हूँ कॉपी, बेसिकली मैं पूरा का पूरा ही कॉपी कर लेता हूँ। पूरा का पूरा मैंने की कॉपी, एकदम बॉटम पे आता हूँ एंड आप देख सकते हो मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड इस तरीके से मैं कर देता हूँ paste, control S save. Basically यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आवर AOS, ठीक है, AOS data, this is it. तो आपने AOS के लिए क्या किया, आपने अगेन एक और स्क्रिप्ट का जो सीडन लिंक था वो हमने ऐड की एंड देन हमने उसको इनिशियलाइज कर दिया, सिंपली उसको कॉल कर दिया, इनिट इनिशियलाइज कर दिया सिंपल। अब मैं अगर सिर्फ इतना लिखता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, you know ये ये तो ऑलरेडी हो चुका है, इस पे देखो कुछ नहीं हो रहा है। अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ गाइस कुछ होने वाला नहीं, क्योंकि आपने इनिशियलाइज कर दिया है बट अभी तक आपने हमारे इस डीप को, इस कंटेंट को इंस्ट्रक्ट नहीं किया कि आपको कौन सा एनिमेशन ऐड करना है इस पे जब जब हम पेज को करेंगे स्क्रॉल। तो वो हम कैसे कर सकते हैं देखिए guys. And again believe me guys, बहुत ही सारे एनिमेशन भरे पड़े हैं, यहाँ पे आप कुछ भी यूज कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो जब अब भी हमने जो इनिशियलाइज किया उसके साथ हम बहुत सारे ऐसे प्रॉपर्टीज है जो इस पे ऐड कर सकते हो, राइट। लेकिन फिलहाल अभी आप देखो गाइस, सबसे पहला काम ये कि अगर आपको वो एनिमेशन चाहिए यू नीड टू ऐड ये वाला जो भी एट्रीब्यूट है, that is your data hyphen A O S. यहाँ पे आप देख सकते हो, let's go with fade in, right. Copy कर लेता हूँ एंड गाइस वंस जब आपने कॉपी कर लिया, हम क्या करते हैं कि हमारा ये जो डीव है, ठीक है, बेसिकली ये जो हमारा डीव है ये सभी, मैं इसमें जो मेरा सेकंड डीव है उसको मैं ऐड करने वाला हूँ, ठीक है। तो आपको किस कंटेंट को एनिमेशन दिखाना है, किस कंटेंट में एनिमेशन दिखाना है, उसका जो मेन पेरेंट एलिमेंट है वहां पे आप चलिए एंड आपको simply copy and then paste कर देना, ठीक है। अब एट्रीब्यूट तो आपको I know मालूम ही होगा, दैट इज इस डिव का एट्रीब्यूट ये क्लास है। उसी तरीके से अगर हम एंकर टैग यूज करते हैं तो ये एच रेप उसका एक एट्रीब्यूट है, ठीक है। उसी तरीके से इमेज में एस आर सी उसका एट्रीब्यूट रहता है। तो मैंने यहाँ पे एज ए एट्रीब्यूट इसको ऐड कर दिया। ऊपर मैंने सीडीएन लिंक एंड JavaScript का भी लिंक ऐड कर चुका हूँ, मैंने उसको इनिशियलाइज भी कर चुका है simply by calling dot init. Control S save करता हूँ, बेसिकली फेड इन देखो मैं यहाँ पे लेके चलता हूँ, ठीक है। ये जो सेकंड वाला है इसको अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ, देखा आपने फेड इन हुआ, ये झट से नहीं आएगा इसी, देखो मैं वापस रिफ्रेश कर रहा हूँ, इस तरीके से हमें वो दिखाई दे रहा है। लेकिन हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन है, ठीक है। मैं नीचे लेके चलता हूँ, आप देख सकते हो भरे पड़ेगा इसे। आप इसको एक बार जरूर रीड कीजिए क्योंकि आपके प्रोजेक्ट का जो रिक्वायरमेंट है उसके अनुसार आपको एनिमेशन ऐड करना है। ये नहीं कि भाई कोई भी यूज़ कर रहा हो तो मैं भी कर दूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप क्या कर सकते हो, लेट्स गो विथ गाइस ये वाला। गाइस आप देख सकते हो, आप इज फंक्शन, एंकर का placement, zoom animation, slide animation, flip animation. Let's go with flip लेफ्ट। हाँ, इसको मैं कॉपी करता हूँ एंड ये जो फेड इन था आपको इतना कुछ पता नहीं चला होगा उसमें, लेकिन जब मैं ये ऐड करता हूँ एंड यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, देखा आपने, ये देखो, देखा आपने गाइस। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये देखो, ये देखो, मतलब बहुत जल्दी हो रहा है, ये हो तो रहा है एंड अगेन ऊपर जाता हूँ तो गायब भी हो जाता है एंड वापस आता हूँ तो हमें वो शो हो जाता है, शो एंड हाइड भी हो रहा है। प्रॉब्लम ये बहुत जल्दी हो रहा है, राइट। तो मैं क्या कर सकता हूँ, देखो अगर मैं आपको यहाँ पे लेके चलूँ वापस तो गाइस यहाँ पे इन्होंने अपना एट्रीब्यूट दिया होगा, आई मीन प्रॉपर्टी दे रखी जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। यहाँ पे देखिए, सो ये ग्लोबल सेटिंग्स है एंड यहाँ पे कुछ ऐसे सेटिंग्स है जिसको आप ओवरराइड कर सकते हो जो कि बहुत बेस्ट है। Like we have this offset. Offset मतलब ये कि जब आप इस तरीके से पेज को स्क्रॉल कर रहे हो तो किस पॉइंट पे आए, you know, जैसे कि ये जो डीप है इस डीप से कितनी दूरी में जब ये हमारा स्क्रॉल टच हो तब जाके वो एनिमेशन होना चाहिए, मतलब वो आपका ऑफसेट है। तो मैं क्या करता हूँ गाइस, यहाँ पे जो बाय डिफॉल्ट इन्होंने दिखा है that is your 120, but वो बहुत ही कम है, you know, मैं थोड़ा सा ऊपर में ही चा-, मतलब उसको चाहूँगा। तो इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी, एकदम बॉटम पे आना है एंड यहाँ पे अब ना आपको इस तरीके से you know curly braces and आपको ये ऐड करना पड़ेगा। जूम कर देता हूँ मैं आप लोगों के लिए, आई होप आप एकदम क्लियर दिख रहा होगा, ठीक है। सो बेसिकली जो बाय डिफॉल्ट 120 तक है इसमें जाऊंगा 300 पे। फिलहाल कॉमा की मुझे कोई नीड नहीं है क्योंकि एक ही तो है ही ऑब्जेक्ट है कि नहीं। तो, अ, ये था हमारा, ये देखो सेकंड वाला है, बट अब मैं अगर करता हूँ, ये देखो बेस्ट पार्ट है कि जैसे मैं आऊँगा अब जाके ये होगा। देखो गाइस एटलीस्ट अब देखो पहले वो जब इतना नीचे आ रहा था ना ये हमारा स्क्रोल तब, लेकिन अभी थोड़ा गैप दे दिया मैंने। देखो अब मैं एटलीस्ट देख तो पा रहा हूँ वो एनिमेशन, ठीक है। अब दूसरा ये कि ये जो एनिमेशन है चलो वो सेट मैंने कर दिया कि जब मैं इतनी दूरी पे आऊँ तब वो एनिमेशन हमें दिखना चाहिए। बट प्रॉब्लम है कि अगेन एनिमेशन होने के बाद भी इसकी जो स्पीड है वो बहुत फास्ट है, तो वो जो स्पीड है उसको मैं कंट्रोल करना चाहूंगा। And for that we have this duration जो कि बाय डिफॉल्ट 400 है and again it's in a milliseconds, I think ये मिली सेकेंड ही है। एंड आपको मालूम है 1000 millisecond equal to 1 second, मतलब वो जो एनिमेशन है वो एक सेकेंड का भी नहीं, 400 मिली सेकेंड मतलब आधा, मतलब फिर क्या फायदा इतना फास्ट एनिमेशन, वो मतलब आंखों को दर्द देगा वो, ठीक है। तो ये ड्यूरेशन को करो कॉपी, ना वी नीड कॉमा, हाँ यहाँ पे, यहाँ पे कॉमा चाहिए एंड यहाँ पे फिलहाल ना दो तो भी चलेगा, अगर दो तो भी चलेगा बिकॉज आफ्टर एक्मा स्क्रिप्ट चलता है वो, ठीक है। ड्यूरेशन जो ये है यहाँ पे मैं आप चल दो एटलीस्ट 1000, ठीक है। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, देखो ऐसा है, मैं यहाँ पे चलता हूँ रिफ्रेश, अब देखो है कि नहीं कितना ऑसम है। देखो एटलीस्ट ये देखो गाइस अब बहुत प्यार से आ रहा है यार, पूरा एक सेकंड ले रहा है वो, है कि नहीं। अब ये जो हुआ गाइस अब इतना ही करना था आपको, ज़्यादा कुछ नहीं करना है यहाँ पे, राइट। एंड अगेन आप यहाँ पे एक बार रीड कर लीजिए कि आपको स्पीड किस टाइप का चाहिए, जो ईजिंग है, वंस, मिरर, एंकर प्लेसमेंट, ये जो भी है, ठीक है, आप इसको जरूर चेकआउट कीजिए। लेकिन मोस्टली आप अगर देखोगे तो वेबसाइट में गाइस आपको एनिमेशन ज़्यादा ऐड करना भी नहीं, सिंपल you know लेफ्ट से आ रहा हो राइट से आ रहा हो, ज़्यादातर वही रखो, इतना फ्लिप फ्लिप ये एकदम जब आप एकदम डिजाइनर वाला website क्रिएट करो तो ठीक है, else normal website business website में बेसिक रखो आप, ठीक है। एंड बेसिक से मेरा क्या मतलब है मैं आपको बताता हूँ। देखिए सिंपली यहाँ पे आइए, आप देख सकते हो गाइस, अगेन मैंने पहले ही आपको दिखा दिया था दैट इज प्रॉपर्टी की कोई कमी नहीं, आप बहुत कुछ यूज कर सकते हो। यहाँ पे देखिए फेड है, फ्लिप है, यू नो स्लाइड्स है, तो हम क्या कर सकते हैं, लेट्स गो विथ जैसे जूम भी अच्छा रहेगा यू नो। बट गाइस सबसे बेस्ट है गाइस आप fade left and then right use करो, ठीक है। स्लाइड यूज मत करना है बिकॉज वो रेस्पॉन्सिव को मार देता है फिर तो ज़्यादा सही नहीं रहेगा। तो मैं थोड़ा कम जूम कर देता हूँ बिकॉज मुझे <laughs> मुझे ही नहीं दिख रहा वो। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से डेटा मैं गाइस डोंट वरी जूम कर रहा हूँ इसको मैं, ठीक है। यहाँ पे मैं चल देता हूँ इस तरीके से मैंने कर दी पेस्ट। देखो मैंने क्या लिखा, फेड लेफ्ट, इसको मैं करता हूँ कॉपी, ऑल राइट। यहाँ पे मैं चल देता हूँ, कर देता हूँ एक सेकेंड, डायरेक्ट इसी को ही मैं वो कर लेता हूँ ना, यू नो एक साथ मैं मल्टीपल सेलेक्ट कर सकता हूँ। सो तो सिंपली गाइस हर जगह मैंने सेलेक्ट किया, अब मैं चलता हूँ सब एक साथ एंड पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। इतना मेरा काम हो गया। ये जो लेफ्ट था यहाँ पे मैं कर देता हूँ राइट, ये अगेन जो लेफ्ट है एज इट इज रहने तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ राइट, ये जो लेफ्ट है रहने दीजिए इसको सिंपली, ठीक है। मैंने आपको क्या बताया था गाइस, सिंपली कॉपी पेस्ट करना है, इसको मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। देखो ये होगा फ्लिप, ऑलराइट, ये देखो कितने अच्छे से राइट साइड से आया, ये देखो कितने प्यार से लेफ्ट साइड से आया, ये again right and then left. This is guys, ये देखो बस आपको इतना ही ऐड करना, आप ज़्यादा स्टाइलिश ऐड मत करो एल्स बहुत अच्छा नहीं लगने वाला। एंड वापस मैं ऊपर जाऊंगा तो ये गायब होने वाले, और ठीक उसी एनिमेशन के साथ ही, हाँ ये देखो, ठीक है। एंड अगेन बहुत सारे तो आप जरूर चेकआउट कीजिए इन सबको, स्लाइड यूज मत करना, एल्स क्या होगा। देखो स्लाइड अगर मैं लेफ्ट यूज करता हूँ ना गाइस, तो इसमें आप देखोगे कि अगर ये जो फेड राइट, ये जो सेकंड लास्ट वन है, इस पर अगर मैं स्लाइड यूज करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, तो देखो यहाँ पे ऑलरेडी गाइस ये रेस्पॉन्सिव नहीं दिखा रहा है, देखो इतना, ये देखो, और नीचे हमें ये हॉरिजॉन्टल दिखाई दे रहा है। वो रीजन इसलिए क्योंकि जैसे ही वो आएगा, ये देखो यहाँ पे कोने से आने वाला है, देखा वो चला गया। वापस मैं जाऊंगा, ये देखो कोने से आ रहा है स्लाइड वाला, तो स्लाइड यूज मत करना आप, ठीक है। Fade left fade right best है, जूम इन जूम आउट आप कर सकते हो जो कि एकदम सही है। So this is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड आई रियली होप आपको बहुत मजा आया होगा, बहुत पसंद आया होगा, क्योंकि कितनी इजीली अब हम एनिमेशन यूज कर सकते हैं जब भी हम पेज को करेंगे स्क्रॉल, यू नो ये बहुत डिमांडिंग भी है और बहुत ब्यूटीफुल ये दिखाई देता है हमें, राइट। एंड गाइस मैं बताना चाहूंगा प्लीज इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों को सारे सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे, आपके व्हाट्सएप ग्रुप पे जरूर शेयर कीजिए, बिकॉज गाइस बहुत यूजफुल, बहुत इफेक्टिव है। एंड बिलीव मी फालतू की वीडियो से बेटर अगर आप ऐसे नॉलेज वाले वीडियो शेयर करोगे तो आपका भी फायदा उनका भी फायदा, यू नो। एंड बताना चाहूंगा गाइस 2 लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट होने वाला है, प्लीज इस महीने के एंड तक 2 लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट कर दीजिए। एंड अगर अभी तक आपने खुद ही सब्सक्राइब नहीं किया ना गाइस, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस क्रिएट करता रहता हूँ जो आपके काम जरूर आएगा, बिलीव मी गाइस। एंड अगर कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.
一江水弯弯。